हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। न्यूज़ इन हिंदी में आपका स्वागत है। भगवान ने भारत को प्राकृतिक रूप से बेहद सुंदर बनाया। यही कारण है कि दुनिया भर में कहा जाता है कि भारत से खूबसूरत देश खोजना बहुत ही कठिन है। दुनिया भर से लोग भारत में घूमने के लिए आते हैं। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक साल भर पर्यटकों का आना जाना लगा रहता है। बहुत से भारतीय स्थल ऐसे भी हैं जो हमें अंतर्राष्ट्रीय स्थलों की याद भी दिलाते हैं। अब इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि विदेश जाना ही छोड़ दे, मगर हाँ, जब कभी भी विदेश में अपने देश की याद दिलाता है तो कोई स्थल देखने के बाद दोस्तों उसके साथ जरूर साझा करें। अब हमें ही देखिए, हम भी तो ऐसा ही कुछ आपके साथ करने जा रहे हैं। आपको दुनिया भर में मौजूद ऐसे कुछ स्थानों के बारे में बताएंगे जिनसे मिलता जुलता कोई स्थल हमारे देश में भी मौजूद है। यकीन मानिए, यह बात आपको बेहद रोमांचित करेगी। आइए देखते हैं कुछ ऐसे ही स्थलों के बारे में। Delhi में मौजूद India गेट को देखने दुनिया भर से लोग आते हैं। यह तस्वीर देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि आखिर हम आपसे ऐसा क्यों बोल रहे हैं। पहले हमें अपने देश की यात्रा कर लेना चाहिए। वैसे इन दोनों तस्वीरों को देखकर लग रहा है कि ये भाई भाई हैं। हम बता दें आपको, यह एक पेरिस का बना हुआ एक स्मारक है जिसे प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हुए सैनिकों की याद में बनाया गया था। Kerala के मुन्नार में ये चाय के खेतों को देखकर हमें मलेशिया के चाय के खेतों की याद आ ही जाती है। दोनों ही खेत दिखने में एक समान हैं। अंडमान की स्कूबा डाइविंग और स्पेन में होने वाली स्कूबा डाइविंग में कोई अंतर नहीं है। इस तस्वीर को देखकर हम अंतर निकाल ही नहीं सकते, दोनों ही बेहद आकर्षक है। Kerala के अल्लेपी में बेक वाटर जैसी सवारी इटली के वेनिस में भी है। अब आप ही तय कर सकते हैं कि आप पहले Kerala जाएंगे या इटली, दोनों जगह ही बहुत सुंदर है। बेंगलोर में स्थित ये किला इंग्लैंड में बसे विंडसर किले के जैसा है। इन दोनों की समानता हमारा ध्यान खींच ही लेती है। कौन कहता है कि घाटी सिर्फ अमेरिका में है? भारत में भी विशाल गांधी कोटा घाटी आंध्र प्रदेश के कड़प्पा जिले में स्थित है। बिग वैन बिल्कुल भारत की मुंबई के मौजूदा राजाबाई टावर से मेल खाता है। यह देखने में बहुत ही खूबसूरत है। राजाबाई टावर साउथ मुंबई में मौजूद है। दुबई में बना हुआ ताज अरेबिया, कुछ लोग इसे ताज अरब भी कहते हैं। इसे देखकर एक पल के लिए हमें ताजमहल की याद आ ही जाती है। फिर महसूस होता है कि ताजमहल का कोई मुकाबला ही नहीं है। छत्तीसगढ़ के चित्रकूट का यह बहता हुआ झरना हमें याद दिला देता है कनाडा में मौजूद नियाग्रा फॉल की। दोनों ही कमाल की जगह हैं। जितनी शांति हमें अमेरिका के बानविले सॉल्ट फ्लैट्स में मिलती है, उतनी ही शांति हमें गुजरात में भी मिलेगी। ऐसा मैं पहले गुजरात ही क्यों ना जाया जाए। भारत में राजाओं की विरासत कुंभलगढ़ किले में साफ दिखाई पड़ती है।
ऐसा ही नज़ारा हम ग्रेट ऑफ चीन में भी देख सकते हैं। उदयपुर की झील राजमहल बहुत ही सुंदर है। विदेशियों को यह पोलैंड में मौजूद लेंजी की महल की याद दिलाता है। जैसलमेर का थार रेगिस्तान और मोरक्को का सहारा रेगिस्तान देखने में दोनों ही एक जैसे ही प्रतीत होते हैं। हमें लगता था जयपुर का जल महल लिथुआनिया में स्थित महल से कहीं ज़्यादा सुंदर है और भारत की जामा मस्जिद लाहौर की बादशाही मस्जिद में केवल जगह का ही अंतर है। Delhi की कुतुब मीनार और इटली में मौजूद पीसा की झुकी मीनार दोनों एक ही जैसी लगती है। सिक्किम की गुरुडोंगमार झील की सुंदरता और आइसलैंड में मौजूद जाकुलसर लॉन झील की खूबसूरती में कोई अंतर नहीं है। उत्तराखंड के फूलों की घाटी को देखकर कोई भी खो जाएगा। अगर आप ऐसा ही कुछ भारत के बाहर देखना चाहते हो तो अमेरिका में मौजूद एंटीलोप घाटी बढ़िया विकल्प है। आपको अलास्का के पहाड़ों में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे देश में मौजूद ओली पहाड़ आपको वहाँ का एहसास करा ही देगा। उत्तराखंड में स्थित नैनीताल का सरोवर जैसा ही दृश्य इंग्लैंड की झील में भी मिलेगा और हिमाचल प्रदेश की मौजूद मंडी पहाड़ काफ़ी कुछ स्कॉटलैंड के पहाड़ों के समान है। हिमाचल प्रदेश की प्रकृति की छवि कुछ कुछ स्विट्जरलैंड की प्रकृति की छवि से भी मिलती जुलती है। कश्मीर के गुलमर्ग में मौजूद बर्फ़ के पहाड़ों के नज़ारों को देखकर हम स्विट्जरलैंड तो भूल ही जाएंगे। श्रीनगर के तुलिप के बाग अपनी सुंदरता के लिए जाने जाते हैं। इनका मुकाबला सिर्फ एम्बेसडर के बाग ही कर सकते हैं। दोस्तों, न्यूज़ पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहें। नमस्कार।